सबसे बड़ी इसमें दिक्कत क्या है डॉक्टर है उनको कभी पिछा चुडानी नहीं देते जैसे कि उनको दमाग में उल्टी चीज गुसा देंगे कि यह तो अच्छी होती है इसका कोई नुक्सानी नहीं होता है इसके तो फैदी फैद हैं निकलना चाहिए अगर अंदर ब लगसे वीडियो जो हमारे साथ जुड़े हुए उनको पते ही है ऐसा कुछ नहीं है सरा सरा आपको बनाने वाली बाते हैं और हस्तो मैथन के नुक्सान ही नुक्सान है इसके नुक्सान जो पीछ वाली वीडियो में हमने डिसकस की है वह आप वीडियो देख सकते हैं तो प्रशादी फैदें ऐसा कुछ नहीं है साइंस में भी कहीं लिखा नहीं हुआ तो हमने सारी एक्जैंपल पीछ वीडियो में देखी हैं अब बोलते हैं कि मस्टरवेशन को कैसे चुटका रहा पाएं तो सबसे ज़्यादा जो हस्तमेथन करते हैं उन लोगों के मन में क्या आता है कि वो कम है अगर कोई सिंगर है कोई जॉब करता है कोई हाथ का कोई मेकैनिक है काम करता है मोटर सैंकल का कार है कोई स्टूडेंट है तो उसको लगता एक guilt feel होती है कि वो कम है दूसरों से पर मैं बोलता हूँ दुनिया में सबसे ज़्यादा genius लोग ही वही हैं कम वो है नहीं किसी सबसे ज़्यादा genius लोग वही हैं और इस statement को मैं प्रूव करूँगा कि हाँ आप सब लोग सबसे ज़्यादा genius हो अपने आपको कम समझने की यह हो गया यह तो वह हो गया बस आप तो गए आप किसी से कम हो यही आपके दमाग में गुसाया गया है यही आप समयते हो पर मैं आपको बताओंगा आप सबसे ज़्यादा genius हो आप जिस किसी भी business में हो कोई student है mechanic है कोई professional work में है वो दुनिया में कहीं पहुंच सकता है masturbation बस आपको एक चीज़ समझने की जरूरता है masturbation में सबसे पहले आपको समझना होगा कि इसके नुकसान क्या है तब ही आप इसको छोड़ पाओगे तो पीछे वाड़ी वीडियोस हैं वो सारी आप देख सकते हूं कि इसके नुकसान क्या है क्योंकि आपका अधर तक फैदी इसलिए नहीं आप छोड़ पा रहे थे सबसे पहली बागी है दूसरा कि जो मैंने बोला है कि जीनियस क्यों हूं आप दुनिया में एक ही तरह का आदमी सबसे ज़्यादा आगे बढ़ पाता है जिसको अबसेशन हो अबसेशन होता है काम करने की जिद जैसे हस्तमेथन करन दुनिया में जितने भी सबसे बड़े रिसर्च की हैं दुनिया में जितने वी टॉप के बिनिस में हैं सब में यही क्वाल्टी थी अबसेशन काम करने की जिद् और दमाग के हमारा जो दमाग है इस में कोई फरक नहीं करता क्या आपको स्वेस्टोर्थी धियिवर करने की जेदे हैं यह आप सैंटिस्ट ओनुन में कैना प्रिष्टे कोई परक नहीं करता दमाग मतलब जेदे हो जिद है वो चाहे हस्तो मैथन करने की जिद है चाहे आपके अंदर बिजनस करने की जिद है चाहे आपको पड़ाई के अंदर टॉप करने की जिद है चाहे आप कोई प्रफेशनल वर्क में हो कोई सिंगर हो कोई इंजिनियर हो आपके उस एरिया में रिसर्च करने की जिद है आगे बढ़ने की जिद है दमाग इन जिदों के अंदर कोई फरक नहीं पड़ता फरक आप डालतो अपने आपको अब क्या है ओसी एन बोल देते हैं इस चीज़ को हम अबसेसिव कंपलसिव निरोसिस की आदमी के अंदर अबसेशन आ जाती है पागलपन आ जाती है वो एक ही यह भी आपके तरह ही है इनके अंदर कीड़ है रसर्च करनी का यह कहते हैं तीन-तीं दिन गड़नी जाती है इनका अपने बच्चों का पता नहीं कौन कहां पड़ रहा है का कर रहा है उसने तीन दिन से घाना खाया कैनी खाया वह सोया कर कि इनके अंदर यही है ओ अबसेशन इसी लिए यह इतने बड़े लेवल तक जाते हैं और जातर सैंटिस्ट हैं रिसर्चर हैं आपको बिजनसमेन हैं उनके बायोग्राफी पढ़ी है उनको आप कहते मिलें कि हमें लत थी जिद थी और दिमाग जिदों के अंदर कोई फरक न परता जिद आपको भी है जिद इनको भी है अब क्या स्लूशन क्या इसका सिंपल सा स्लूशन है आप इस चीज को समझिए अपनी जिद को डैवर्ट कर लीजिए उसको आपके दमाग के अंदर दोस्तों पहले से कीड़ा गुसा हुआ है किताब भी जो कीड़े होते हैं ना अगर आप पढ़ाई कर रहे हो आपकी इसी लट को अगर पढ़ाई की तरफ लेके आओगे मैं नहीं मानता आपसे बड़ा टॉपर कहीं पर भी दुनिया में होगा क्योंकि आपके अंदर तो पहले ही लट बरीगी है किताबी कीड़ों को अपने अंदर ये लट डालनी कोई कचाई कोई स्टूडेंट है कोई जॉब में है किसी फील्ड में है प्रफेशनल फील्ड में कोई भी काम कर रहा है जा कोई खाली बैठ है तो भाई उसको काम करने की जरूरत है इस लट को बस अपने एरिया में गुसार डालिए दमाग कोई फर्क नहीं समझता है कि आ आप साइंटिस्ट हो जा आपको हस्त मैथन करने की लट है तो भाई लट तो लट है जिसके दमाग के अंदर कीड़ा है कुछ बनने का वही बनता है लोग मोटिवेशन वीडियो देखकर अपने अंदर ये लट डालते हैं आपने भी सुना होगा बड़े-बड़े करते हो आपके अंदर तो ये कीड़ा पहले सी है तो दमाग के इसी कीड़े को कर लीजिए अपनी बना लीजिए और अपनी फेल्पाड़ी कि यह बनाई हो सकता है इतनी प्रफेक्ट बस डैवर्ज कर लीजिए इतना काम आपने करना है यह दमाग का खेल है बस आप डैवर्ज करके देखिए आपको जो मैं बोला हूं वही मिलोगे आप भी सैंटिस्ट हो आप भी सर्चर कुछ भी बन सकते हो लोगों को यह दोस्तों कीडा डालना पड़ता है कोई भी काम को जिद करके करने की हम नहीं सुनते कि जिद कर लें तो कुछ भी पा सकते हैं तो आपके अंदर लोग तो सोचकर जिद डालते हैं आपके अंदर तो पहले से ही जिद है बस जिद को डैवर्ट करना है अपने अब क्या करना है यहां प तोड़ा बहुत असर पड़ा है जो शरीर के उपर हड़ियों के उपर जो और कहीं पर भी फर्क पड़ा है वो आप पिछली वीडियो में जाकर देख सकते हैं तो उसको पूरा कर लीजिए उसको ठीक कर लीजिए आप सबसे ज़्यादा काम या बंदे हो आपको गिल्ट फील करने की जुरूरत नहीं है एक परसेंट भी कि आप कम हो गयो खुल कर जीए अपनी लाइफ बस डैवर्ट कर लीजिए लोगों को दोस्तों जिद बरनी पड़ती है अपने अंदर कताबी कीड़े को कताबी कीड़ा बरने के लिए दिन में 50 वार बोलना पड़ता है किसी बि अगर जिद करके आप मास्टरबेशन कर सकते हैं जिद करके तो अपनी फील्ड में भी निकल सकते हैं डैवर्जन कर लीजिए बस डैवर्जन की जुरूर था आपको कैसे कम्यों को पूरा करें कैसे नुकसानों से बचें उसके लिए पिछली वीडियो देखें अगर किसी कुछ समझ नहीं आता है तो नीचे कमेंट करके मेरे से पूछ सकता है नीचे मैं जब भी कमेंट करेंगे जब भी सबाय होगा मैं उनको रप्लाई जरूर दे दूआ मेरे से संपर कर सकते हैं तो ऐसी और भी साइंस बेस्ट वीडियो कैंसर की उपर है कैसे बिना सजरी के हम एंट के जो बुएंडे की डिली की जो ब्मारे पर इसे पर जाइंसर के उपर है उप एंड होने साथ में गंटी का बटन देख रहा है आपको उसको दबाकर नॉटिकेशन और मासा जुड़े रहें कोई चीज समझ नहीं आई तो नीचे कमेंट कर सकते हैं वीडियो को देखते रहें और भी मेरे चैनल पर बहुत सारी वीडियो सारी देख सकते हैं तो वीडियो देखने के यह थैंक्स तो इसको आपने हर जगा समझाना है अपने दोस्तों तक यह वीडियो पहचान नहीं है ताकि वो समझ सके उनके अंदर कोई कमी नहीं है सिर्फ डैवर्जन की जुरूरत है आप भी दुनिया में सबसे ज़्यादा टॉप पर पहुंच सकते हो तो मरसा बने रह यह थैंक्ली ही दने